नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSM PG college, geography department, Kannauj, आपका स्वागत करते हैं अपने YouTube channel geography with Prem में। दोस्तों, आज से हम एक नए पेपर की शुरुआत कर रहे हैं जिसका नाम है remote sensing and GIS। ठीक है, नई शिक्षा नीति के अंतर्गत यानी कि एनईपी जो आपका 2020 है, उसमें जो बीए फिफ्थ सेमेस्टर ज्योग्राफी का जो पेपर है उसमें से एक पेपर आपका Remote Sensing की का भी है। तो इसे हम वीडियो के माध्यम से इसे समाप्त करने की विभिन्न टॉपिकों पर चर्चा करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और सबसे पहले हम देखते हैं सुदूर संवेदन का परिचय यानी इंट्रोडक्शन टू Remote Sensing. ठीक है, तो इसे देखते हैं। दोस्तों, वर्तमान समय में अंतरिक्ष तकनीकी के क्षेत्र में जिस नई तथा क्रांतिकारी सूचना संग्रहण और मानचित्रण विधि का विकास और प्रयोग हो रहा है वह सुदूर संवेदन तकनीक ही है। ठीक है, यहाँ पे आपको दो चीज़ें समझना है। अंतरिक्ष तकनीकी, अंतरिक्ष तकनीकी का मतलब है कि ये मान लीजिए पृथ्वी है आपकी, तो इसके जो अंतरिक्ष है इस हिस्से में जिस तकनीक का विकास हो रहा है, किस लिए? सूचना संग्रहण यानी कि डाटा कलेक्शन करना और उनका मैपिंग यानी मानचित्रण करने के लिए। तो आज के समय की जो महत्वपूर्ण तकनीक है वो कौन सी है? सुदूर संवेदन तकनीक है। ठीक है, प्राचीन समय से ही मनुष्य के मन में यह जिज्ञासा रही है कि ब्रह्मांड या अंतरिक्ष के बारे में अधिकाधिक जानकारी ग्रहण की जाए। उस समय ग्रहों यानी कि प्लैनेट्स, उपग्रह यानी कि सैटेलाइट्स, नक्षत्रों यानी कि स्टार्स, निहारिकाओं यानी कि नेबुलास, उल्काओं यानी कि मीटियोर्स एवं धूमकेतु यानी कि कमेट्स को देखने के लिए दूरबीन यानी टेलीस्कोप का उपयोग होता था। ठीक है, यहाँ पे हम आपको बता दें कि जो दूरबीन का आविष्कार है या दूरबीन के जो जनक हैं वो गैलीलियो हैं। तो ये आपको याद रखना है, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो वो गैलीलियो ने किया था।
ठीक है, तो इन सबको देखने के लिए दूरबीन का उपयोग होता रहा है। लेकिन आज सुदूर संवेदन विज्ञान के क्षेत्र में ऐसे तकनीकी उपकरणों का विकास हो गया है जिनके द्वारा दृश्य प्रकाश, दृश्य प्रकार के तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ के द्वारा ब्रह्मांड यानी यूनिवर्स को देखा जा सकता है। ठीक है, वायुयानों व मनुष्य द्वारा बने उपग्रहों के विकास ने सुदूर संवेदन के क्षेत्र में क्रांति उत्पन्न कर दी है। यहाँ पे हम आपको बता दें कि जो उपग्रह होता है वो किसका चक्कर लगाता है, तो वह ग्रह का चक्कर लगाता है। जैसे हमारा, हमारी जो ग्रह है वो पृथ्वी है और पृथ्वी का एक उपग्रह है जिसका नाम है चंद्रमा, और वो पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाता है। ठीक है, लेकिन ये तो प्राकृतिक उपग्रह है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि वायुयान या मनुष्य द्वारा बनाए गए उपग्रह के विकास ने सुदूर संवेदन के क्षेत्र में क्रांति उत्पन्न कर दी है। यानी कहने का मतलब है कि ये अगर पृथ्वी है आपकी, तो मनुष्य ने भी ऐसा उपग्रह बनाया है जो पृथ्वी के लगातार चक्कर लगाता रहता है और पृथ्वी से डाटा कलेक्शन करता रहता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। आधुनिक विकसित उपकरणों को वायुयानों और उपग्रहों में रखकर सुदूर से, यानी कि सुदूर मतलब पृथ्वी से दूर, पृथ्वी के प्रतिबिंबों को लिया जाता है। यानी पृथ्वी के ऊपर जाकर के, मान लीजिए ये पृथ्वी है आपकी, तो यहाँ पर एक वायुयान हो सकता है या एक उपग्रह हो सकता है जो जो मनुष्य ने बनाया है। वह पृथ्वी के बारे में क्या करते हैं, प्रतिबिंब ले, लेते हैं, यानी फ़ोटो खींचते हैं इनकी, पृथ्वी के अलग-अलग हिस्सों की फ़ोटो खींचते हैं और सूचनाएँ इकट्ठा करते हैं। ठीक है, तो यही आपकी क्या है, सुदूर संवेदन तकनीक है। सन 1960 के बाद सुदूर संवेदन तकनीक में इतना अधिक सुधार हुआ है कि वर्तमान में यह ग्लोबीय वातावरण के प्रत्येक पक्ष को समझने में मुख्य भूमिका निभा रही है। ग्लोबीय वातावरण कहने का मतलब यह है कि जैसे आपकी ग्लोबल वार्मिंग है, आपकी जलवायु परिवर्तन है, या कोई भी घटना विश्व स्तर पर घटित होती है, उसके लिए सुदूर संवेदन तकनीकी के द्वारा ही डाटा कलेक्शन किया जाता है। ठीक है, विभिन्न क्षेत्रों में सुदूर संवेदन का उल्लेखनीय योगदान है।
जैसे मतलब किन किन क्षेत्रों में सुदूर संवेदन यानी Remote Sensing का इस्तेमाल होता है, जैसे भूविज्ञान यानी जियोलॉजी, भौगोलिक घटनाओं, पर्यावरण संरक्षण, संसाधनों के प्रयोग व संरक्षण, भूमि उपयोग, प्राकृतिक आपदाओं यानी कि नेचुरल हैजार्ड्स व मौसम विज्ञान व धीरे धीरे यह विषय अनुसंधान कार्यों के अलावा विश्वविद्यालय व स्कूल स्तर तक के पाठ्यक्रमों में शामिल होने लगा है। ठीक है, जिससे शिक्षण संस्थाओं में भी इसके व्यवहारिक अध्ययन का महत्व काफ़ी बढ़ गया है। तो अब आप देख सकते हैं कि Remote Sensing का आज कितना अत्यधिक महत्व बढ़ता जा रहा है। इसीलिए आपको भी Remote Sensing के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि ये क्या है और इसका इस्तेमाल कैसे होता है। इसके बाद देख लेते हैं सुदूर संवेदन का अर्थ। जो सुदूर संवेदन को दोस्तों अंग्रेजी में Remote Sensing कहा जाता है। ठीक है, यह शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, रिमोट प्लस सेंसिंग। ठीक है, जिसमें रिमोट का अर्थ है दूर से, ठीक है, तथा सेंसिंग का अर्थ है पहचानना। ठीक है, यहाँ पे दो चीज़ें हैं आपकी, रिमोट का मतलब है दूर से और सेंसिंग का अर्थ है पहचानना, यानी किसी वस्तु अथवा परिघटना को, वस्तु अथवा परिघटना को बिना छुए या बिना स्पर्श किए हुए उसके बारे में किए हुए सूचना ग्रहण करने को ही सुदूर संवेदन कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए ये आपका रिमोट है, यहाँ पर कोई टीवी रखी है, तो आप क्या करते हैं, रिमोट के माध्यम से टीवी में चैनल्स बदल सकते हैं, इसका स्क्रीन प्ले कर सकते हैं, इसकी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ठीक है, जबकि आप टीवी के पास नहीं जा रहे हैं, लेकिन रिमोट से ही सारी क्रियाएँ आप कर पा रहे हैं। तो सेम कंडीशन है दोस्तों। मान लीजिए अब यहाँ पे कोई वस्तु रखी है, इसके बारे में हमें सब कुछ जानकारी प्राप्त करनी है, तो हम इसे बिना छुए और बिना स्पर्श किए हुए इसके बारे में सारी जानकारी इकट्ठा कर लेंगे। और यही जो पहचानने की या ग्रहण करने की तकनीक है उसे हम क्या कहते हैं, Remote Sensing कहते हैं। यहाँ बताया भी गया है कि किसी वस्तु या परिघटना को बिना छुए या बिना स्पर्श किए हुए सूचना ग्रहण करने को सुदूर संवेदन कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों और एक चीज़ आपको नोट कर लेनी चाहिए कि Remote Sensing के जो संस्थापक हैं या आप कह सकते हैं Remote Sensing के जो जनक हैं वो हैं इवेलिन प्रुट। क्या नाम है उनका? इवेलिन प्रुट को माना जाता है। और जिन्होंने पहली बार, यहाँ पे बार नहीं, बात नहीं होगा, बार होगा, पहली बार इस शब्द का प्रयोग किया था। किस शब्द का? Remote Sensing शब्द का। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। इवेलिन प्रुट ने Remote Sensing शब्द का प्रयोग पहली बार किया था, इसीलिए इन्हें Remote Sensing का संस्थापक माना जाता है। ठीक है, आधुनिक Remote Sensing के संस्थापक जी टोरेनेकन है, जी टोरेन टोरेन टोरनाकोन है। ठीक है, टोरनाकोन, ये से आप अपने हिसाब से भी पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे देखो, पहले बताया गया है कि Remote Sensing के संस्थापक कौन है, तो इवलिन प्रुट हैं। लेकिन यहाँ पे बताया जा रहा है आधुनिक Remote Sensing के संस्थापक आपके जी टोरनाकोन हैं को माना जाता है। अब क्यों माना जाता है इन्हें? क्योंकि अठारह सौ अट्ठावन में इन्होंने गुब्बारे की सहायता से पहली बार फोटोग्राफ लिए थे। आपने मूवी वगैरह में देखे होंगे, बड़े-बड़े गुब्बारे उड़ते हुए दिखाए जाते हैं। तो अठारह सौ अंठावन में सबसे पहले इन्होंने उनका इस्तेमाल करके फोटोग्राफ लिए थे अलग-अलग क्षेत्रों के। ठीक है, आप कुछ परिभाषाएँ देख लेते हैं Remote Sensing की। Remote Sensing का आप मतलब समझ गए हैं कि क्या है, कि किसी वस्तु के बारे में उसे बिना छुए या बिना स्पर्श किए हुए सभी जानकारी इकट्ठा कर लेना, वही आपका Remote Sensing है। तो यहाँ पे फ्लाइड एफ सॉबिन्स परिभाषित करते हैं कि सुदूर संवेदन शब्द का तात्पर्य उन विधियों में है जिनमें किसी लक्ष्य को पहचानने तथा उनके लक्षणों को मापने के लिए विद्युत चुंबकीय ऊर्जा यानी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोमैग्नेट एनर्जी जैसे प्रकाश, ऊष्मा व रेडियो तरंगों का प्रयोग में लिया जाता है। ठीक है, जैसे अब हमने बताया कि बिना स्पर्श कर, कर किए हुए हमें यानी कि वस्तु को छूना नहीं है, उसके बारे में सारे डाटा कलेक्शन करने, तो कैसे करेंगे? तो वो विद्युत चुंबकीय ऊर्जा के माध्यम से ही किया जाता है। ये हम आगे देखेंगे। ठीक है, इसके बाद लिंग्ज एवं सिमनेट भी परिभाषित करते हैं कि बिना छुए या संपर्क के किसी वस्तु के बारे में भौतिक आंकड़ों की प्राप्ति करना ही सुदूर संवेदन कहलाता है। ठीक है, इसके अलावा बैरेट एवं किट्ज महोदय भी इसे परिभाषित करते हैं कि किसी निश्चित दूरी से किन्हीं युक्तियों द्वारा किसी लक्ष्य के अवलोकन को सुदूर संवेदन कहते हैं। यानी कोई वस्तु दूर रखी है, निश्चित दूरी पर कोई व्यक्ति खड़ा है और वह किसी युक्ति के माध्यम से युक्ति के माध्यम से, मान लीजिए दूरबीन के माध्यम से इस वस्तु के बारे में सारी जानकारी इकट्ठा करता है, तो ये आपका क्या है, Remote Sensing है। Remote sensing is the observation of a target by a device separated from it by some distance. ठीक है, इसके अलावा कोलवेल भी इसे परिभाषित करते हैं कि विस्तृत अर्थों में सुदूर संवेदन शब्द का अर्थ है किसी निश्चित दूरी से टोह लेना या सर्वेक्षण करना। सर्वेक्षण का मतलब भी होता है डाटा कलेक्शन करना। ठीक है, तो वही चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही हैं। अब अगर हम सामान्य शब्दों में कहें तो सामान्य शब्दों में कहा जा सकता है कि सुदूर संवेदन वह विज्ञान है जिसमें बिना किसी भौतिक संपर्क के किसी वस्तु के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर ली जाती है। ठीक है, बिना भौतिक संपर्क के यानी कि बिना छुए, बिना स्पर्श किए हुए सारी जानकारी कलेक्ट करना, वो आपका क्या है, Remote Sensing ही है। दोस्तों, इस चित्र के माध्यम से आपको Remote Sensing का बेसिक कंसेप्ट समझाने की कोशिश की गई है। मान लीजिए ये टारगेट है यानी कि कोई वस्तु है यहाँ पर, ठीक है, सूर्य का प्रकाश यानी सूर्य की किरणें इस वस्तु पर पड़ती हैं और ये किरणें वस्तु से टकराने के बाद परिवर्तित होती हैं और ये सेंसर तक पहुंचती हैं, यानी ये आपका कोई उपग्रह है जिसे मनुष्य ने बनाया है। ठीक है, और इस उपग्रह में एक सेंसर यानी कि कैमरा लगा हुआ है। ठीक है, तो सूर्य से आने वाली किरणें टारगेट से टकराती हैं और टकरा करके परिवर्तित होकर के, अ, उपग्रह तक पहुंचती हैं, जिसे सेंसर कलेक्ट कर लेता है। इसके बाद वह प्रोसेसिंग स्टेशन पर भेजता है। ये आप देख रहे हैं, इस चित्र को भी देखते हैं आप। प्रोसेसिंग स्टेशन पर भेजता है और फिर इस डाटा को एक व्यक्ति एनालिसिस करता है कंप्यूटर पर। ठीक है, और एनालिसिस करने के बाद फिर उसे व्यवहार में उस डाटा को लाया जाता है। ठीक है, यानी उस सूचना से हम उसे फिर व्यवहार में लाते हैं। यही प्रोसेस है Remote Sensing का। इसे भी हम पढ़ेंगे बाद में प्रोसेस के अंतर्गत, जब हम अवस्थाएं देखेंगे। इसके बाद देख लेते हैं कि Remote Sensing की अवस्था, आवश्यकताएं क्या हैं, यानी नीड्स ऑफ Remote Sensing. सुदूर संवेदन की निम्नलिखित आवश्यकताएं हैं। सुदूर संवेदन एक अंतर अंतरानुशासिक क्रिया है जिसमें किसी सुदूर प्लेटफॉर्म से प्रेक्षित आंकड़ों का विश्लेषण करने, प्राकृतिक संसाधनों की तालिका बनाने, मॉनिटरिंग करना, मूल्यांकन करने के लिए इसकी आवश्यकता पड़ती है। प्रदूषण की समस्या तथा जलवायु के क्षेत्र में मौसम के पूर्वानुमान जैसे कार्यों को पूरा करने की मदद प्राप्त करने के लिए भी इसकी आवश्यकता है। आर्थिक कार्यों के अलावा समस्त देशों में राष्ट्रीय प्रतिरक्षा यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा के क्षेत्र में भी सुदूर संवेदन की आवश्यकता है। फसल उत्पादन, फसल नाशक जीवों तथा रोगों की चौकसी, मृदा आर्द्रता अनुमान लगाने हेतु भी Remote Sensing की आवश्यकता है। प्रदूषण को मॉनिटरिंग करना, महासागर उत्पादकता को मापना, समुद्र तल उद्भव के प्रभाव को देखना, वर्षण अनुमान लगाना, जैव विविधता का जैव विविधता के बारे में देखना तथा जैव मात्रा के अनुमान लगाने हेतु भी Remote Sensing की आवश्यकता है। इसके अलावा भू संपत्ति मानचित्र तैयार करना, संसाधन प्रबंधन करना यानी संसाधन प्रबंधन के प्रतिरूपों की रचना करने हेतु भी इसकी आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, यानी वे विभिन्न सारे उपयोग Remote Sensing यानी कि ऐसे विभिन्न कामों के लिए Remote Sensing की आवश्यकता है जिसकी जो एक समस्या पैदा कर रहे हैं और उस समस्या का समाधान हमें निकालना होगा। ठीक है, इसके बाद देख लेते हैं सुदूर संवेदन के उद्देश्य क्या हैं, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Remote Sensing. तो सुदूर संवेदन के निम्नलिखित उद्देश्य हैं, जैसे कि जैव विविधता के संदर्भ में पूर्वानुमान लगाना, ये भी उसका उद्देश्य है। आगम्य तथा दुर्गम क्षेत्रों का प्राथमिक मानचित्रण करना। अगम्य कहने का मतलब है जहाँ मनुष्य पहुँच नहीं सकता, और दुर्गम क्षेत्र जैसे कि पहाड़ हैं, पहाड़ की चोटियाँ हैं, ठीक है, तो उनके बारे में जहाँ इंसान नहीं पहुँच सकता वहाँ के अगर आंकड़े इकट्ठे करने हैं या मानचित्रण करना है तो भी Remote Sensing की आवश्यकता है। मनुष्य व वातावरण के मध्य बदलते संबंधों की जानकारी अर्जित करना भी इसका उद्देश्य है। पर्यावरण प्रदूषण तथा अवनयन का ज्ञान अर्जित करना भी इसका उद्देश्य है। पारंपरिक सर्वेक्षण के स्थान पर कम समय में व्यापक क्षेत्र का सर्वेक्षण करना, ठीक है, इसका उद्देश्य है। भूमंडलीय समस्याओं जैसे वैश्विक तपन, हिम क्षेत्रों का पिघलना, हरित गृह प्रभाव, जल स्तर का बढ़ना तथा ओजोन अवक्षय की जानकारी प्राप्त करना भी इसका उद्देश्य है। ठीक है, तो ये भी आप जान सकते हैं। इसके बाद इसके महत्व की अगर बात करें तो सुदूर संवेदन का महत्व यानी इम्पोर्टेंस ऑफ remote sensing. तो सुदूर संवेदन कोई नया विषय नहीं है, लेकिन पिछली कुछ दशादा शताब्दियों में सुदूर संवेदन की तकनीकों में इतना सुधार हुआ है कि वर्तमान में ग्लोबीय वातावरण यानी ग्लोबल इन्वायरमेंट को समझने का एकमात्र सबसे अनिवार्य साधन अब बन गया है remote sensing. आज के समय में सुदूर जो सुदूर संवेदन है वह वन संसाधन के क्षेत्र में वन मानचित्र चित्रण तैयार करना यानी दावानल। दोस्तों जो जंगलों में लगने वाली आग है उसे दावानल कहते हैं, ठीक है, को पहचानना, घास स्थल का मानचित्रण करना, स्थानांतरण कृषि यानी शिफ्टिंग एग्रीकल्चर के बारे में जानना, कृषि के क्षेत्र में फसल तालिका तैयार करना, मृदा वर्गीकरण, क्षारीय तथा लवण मृदा का मानचित्रण, व्यर्थ भूमि का सीमांकन, भूमि प्रयोग मानचित्रण, अनावृष्टि मॉनिटरिंग यानी ड्रॉट मॉनिटरिंग, जल संसाधन के क्षेत्र में भूपृष्ठ जल तालिका यानी सरफेस वाटर इन्वेंट्री, हिम जलवायु यानी स्नो मेल्ट रन ऑफ, सिंचाई जल प्रबंधन यानी इरिगेशन वाटर मैनेजमेंट, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना और बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का सीमांकन करना, भूविज्ञान के क्षेत्र में भौम जल यानी कि जो अंडरग्राउंड वाटर है उसकी मॉनिटरिंग करना, भूवैज्ञानिक मानचित्रण करना तथा खनिजों की खोज करना। पर्यावरण क्षेत्र में नगर स्वप्रसार में होता है। यानी इतने ऐसे क्षेत्र हैं दोस्तों, remote sensing के माध्यम से इन सब के बारे में हम उनकी मॉनिटरिंग कर सकते हैं और उनके बारे में आंकड़े इकट्ठा कर सकते हैं। उपर्युक्त समस्त दशाओं के संदर्भ में जानकारी सुदूर संवेदन के माध्यम से ही मिलती है। इस प्रकार भौगोलिक अध्ययन में इसका विशेष स्थान है। ठीक है, अब देख लेते हैं सुदूर संवेदन के क्षेत्र कौन-कौन से हैं। स्कोप ऑफ remote sensing, तो भूगोल में सुदूर संवेदन के निम्नलिखित क्षेत्रों का अध्ययन किया जाता है। वे कौन-कौन से क्षेत्र हैं? जैसे भूविज्ञान यानी जियोलॉजी। इस तकनीक से भूगर्भ की संरचना तथा कटिबंध, उसका घनत्व, गहराई, प्रमुख खनिजों, शैल संरचना, भिन्न भिन्न प्रकार की चट्टानों की स्थिति, उनका नमन कोण यानी कि झुकी कितनी है, उनमें पाए जाने वाले कई तरह के तत्वों की जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, यानी कहने का मतलब है कि आपने पृथ्वी की आंतरिक संरचना पढ़ी होगी, ठीक है, तो इस आंतरिक संरचना के बारे में जानकारी हम remote sensing के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं।
जल विज्ञान यानी हाइड्रोलॉजी, सुदूर संवेदन तकनीक की मदद से नदियों के जल प्रवाह प्रणाली में क्षेत्र की सीमा क्या है, हिमरेखा का चित्रण करना, नदियों, झीलों व पोखरों, पोखरों मतलब तालाब के जल का तल ज्ञात करना, भूमि प्रयोग से संबंधित जल संसाधनों की जानकारी प्राप्त करना, नवीन जल स्रोतों की खोज व जल सर्वेक्षण की जानकारी मिलती है। किससे? Remote sensing से। तो ये भी Remote Sensing के अध्ययन का एक क्षेत्र है। मौसम विज्ञान यानी मेट्रियोलॉजी, सुदूर संवेदन तकनीक से हवाओं की दिशा तथा गति, तापक्रम का वितरण, बादलों की स्थिति, वायुदाब, वायुमंडल विक्षोभ, सूर्यतप, आर्द्रता, वर्षा, वायुराशि एवं वाताग्र की जानकारी भी मिलती है। तो इसका मतलब ये भी इसके अध्ययन का क्षेत्र है। इसके बाद है समुद्र विज्ञान यानी ओशनोग्राफी। इसमें सुदूर संवेदन की मदद से महासागरीय नितल के उच्चावच, तापमान, लवणता, महासागरीय निक्षेप, महासागरीय धाराओं, प्रवाल भित्तियों, ज्वार भाटा एवं महासागरीय खनिज भंडारों की जानकारी भी प्राप्त होती है। तो ये भी Remote Sensing का एक क्षेत्र है। इसके बाद है मिट्टी, कृषि, वन यानी सॉइल, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट। सुदूर संवेदन की मदद से मिट्टियों की निर्माण प्रक्रिया को जानना कि कोई मिट्टी बनी कैसे है, प्रमुख पदार्थों, मिट्टियों के प्रकार, ऊसरता, मिट्टी जमाव, मिट्टियों का उपजाऊपन, मिट्टी अपरदन व मिट्टी क्षरण इत्यादि कृषि क्षेत्रों, प्रमुख कृषि फसलों, वन प्रदेशों में वनस्पति के प्रकार व वन पदार्थों की जानकारी भी मिलती है इससे। तो ये भी इसके अध्ययन का क्षेत्र है। इसके अलावा है मानचित्र कला यानी कि कार्टोग्राफी। सुदूर संवेदन मुख्य विषय क्षेत्र मानचित्रण ही है, यानी कि सुदूर संवेदन में हम अलग-अलग क्षेत्रों का मानचित्रण ही करते हैं और इसके माध्यम से प्रतिबिंब होते हैं यानी कि इमेज ली जाती है। वह प्राकृतिक व मानवीय साक्ष्यों से संबंधित सूचना वाले होते हैं। इन्हीं की मदद से प्रयोग विषयक मानचित्र यानी कि थीमेटिक मैप व अंकीय मानचित्र यानी डिजिटल मैपिंग का महत्वपूर्ण योगदान होता है, यानी कि मानचित्र बनाने में इसका उपयोग होता है। तो मानचित्र भी इसका प्रमुख क्षेत्र है। भूमि प्रयोग विश्लेषण यानी लैंड यूज एनालिसिस, सुदूर संवेदन तकनीक का मुख्य क्षेत्र भूमि प्रयोग के प्रारूप, विशेषताओं, प्रकारों के साथ ग्रामीण तथा नगरीय क्षेत्रों में भूमि प्रयोग के भिन्न भिन्न प्रारूप की जानकारी प्रदान करना इसका प्रमुख विषय क्षेत्र है। इसके अलावा प्राकृतिक संसाधनों की खोज करना, पर्यावरण आपदाओं एवं बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों में भी इनका अनुप्रयोग लगातार बढ़ रहा है। ठीक है, तो दोस्तों आज के वीडियो में यहीं तक। आज हमने आपसे बात की सुदूर संवेदन का परिचय, उसका बेसिक कंसेप्ट आपको बताया। इसके अलावा ये भी बताया आपको कि इसका किन किन क्षेत्रों में योगदान होता है। ठीक है, इसके बाद अर्थ बताया आपको कि रिमोट और सेंसिंग का अलग-अलग अर्थ क्या है। इसके बाद remote sensing के संस्थापक कौन है ये भी बताया। आधुनिक remote sensing के संस्थापक कौन है ये भी बताया आपको। इसके बाद हमने परिभाषाएं देखी। इसके बाद बेसिक कंसेप्ट को हमने remote sensing के इस चित्र के माध्यम से समझा। सुदूर संवेदन की आवश्यकताओं पर बात की हमने। सुदूर संवेदन के उद्देश्य कौन से हैं इसको देखा। सुदूर संवेदन का महत्व इसके बारे में चर्चा की और सुदूर संवेदन का क्षेत्र इसके बारे में भी चर्चा की आपसे। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो का जो दोस्तों Pdf है आपको वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। ठीक है, और वीडियो के पहले कमेंट में भी लिंक मिल जाएगा जहां से डाउनलोड करके आराम से आप पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ या remote sensing के अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगातार सीखते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।